हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. हम जो टॉपिक इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो Accounting Ratio से रिलेटेड है। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Accounting Ratio की एक प्लेलिस्ट दी हुई है, जिसमें से आप सारे टॉपिक्स, Practical Questions बहुत अच्छे से डिस्कस कर सकते हैं। जो क्वेश्चन अब हम इस वीडियो में सोल्व करेंगे, इस क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले हमें current ratio, liquid ratio, inventory turnover ratio, ये रेशोज हमें पता होने चाहिए। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो को डायरेक्ट देख रहे हैं तो आप पीछे वाले रेशोज को एक बार अच्छे से स्टडी कर लीजिए। तो आइए अब हम चलते हैं हमारे Practical Questions की ओर, जिसमें हमको गिवन है inventory turnover ratio 5 times, closing inventory is 5000 more than opening inventory. Closing inventory opening inventory से 5000 ज्यादा है। Revenue from operation 2 lakh, gross profit 1/4 on cost, current liabilities 60,000, quick ratio या जिसको हम liquid Ratio भी कह सकते हैं 0.75। हमको क्वेश्चन में ये तीन आइटम्स फाइंड आउट करनी है। फर्स्ट है cost of revenue from operation. First item को हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी कह सकते हैं। सेकेंड आइटम हमको ओपनिंग inventory और क्लोजिंग inventory दोनों अमाउंट्स फाइंड आउट करने हैं। थर्ड आइटम देखिए, हमको quick एसेट्स और Current एसेट्स, इन दोनों एसेट्स के भी बैलेंस फाइंड आउट करने होंगे। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस इक्वेशन के बेस पर यह देख लेते हैं कि हम कौन सी आइटम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर मैं inventory turnover ratio का formula लिखूं, ध्यान से देखिए, inventory turnover ratio का formula क्या होता है, cost of revenue from operation divided by average inventory. Inventory turnover ratio जो कि मेरे पास 5 टाइम्स गिवन है, अगर मैं यहां पर 5 लिख देता हूं, हमारे पास अब ये दोनों आइटम्स क्वेश्चन में गिवन ही नहीं है, ना तो हमको क्वेश्चन में एवरेज inventory पता, ना एवरेज inventory निकालने के लिए ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक पता, क्योंकि रियलिटी में ओपनिंग inventory और क्लोजिंग inventory तो मुझे फाइंड आउट करनी है। तो जब मेरे पास ना ओपनिंग inventory ना मेरे पास क्लोजिंग inventory, तो हम एवरेज inventory फाइंड आउट नहीं कर सकते। क्वेश्चन के अंदर मुझे cost of revenue from operation भी फाइंड आउट करना है, तो मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि इस फॉर्मूले को हम यूज करके कोई भी आइटम फाइंड आउट अभी नहीं कर पाएंगे। अब हम देखते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की ओर कि हम आगे और क्या कर सकते हैं।
क्वेश्चन के अंदर हमको सेल दी हुई है, हमको ये भी गिवन है कि ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, कॉस्ट का वन फोर्थ। मैंने आपको पीछे वाली वीडियोस के अंदर एक बात बार बार बोली है कि अगर हमको ये फॉर्मूला लिखना आ जाए तो हमको क्या करना है, बस तीनों के बीच में रिलेशनशिप बनाना आना चाहिए। सेल्स या जिसको आप रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन लिख सकते हैं। सेल क्या होती है, cost of revenue from operation plus GP होती है। मान लीजिए मैंने एक सौ रुपए की चीज बनाई, उसके अंदर मैं बीस परसेंट का प्रॉफिट ऐड करके उसको कितने में सेल कर देता हूं, वन ट्वेंटी के अंदर सेल कर देता हूं। तो यही तीनों में रिलेशनशिप होता है। तो ऐसा ही कुछ हमें इस क्वेश्चन में भी यूज करना होगा। क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, क्वेश्चन में हमारे पास सेल्स का अमाउंट गिवन है तो आप यहां लिख दीजिए। अब हमारे पास ग्रॉस प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, वन फोर्थ ऑन कॉस्ट, जबकि कॉस्ट कितनी है हमको यह भी नहीं पता। हम क्या करते हैं, कॉस्ट को हंड्रेड मान लेते हैं, कितना हंड्रेड, तो जीपी कितना हो गया, वन फोर्थ हो गया इसका, जीपी वन फोर्थ इसका, तो बोले तो ट्वेंटी फाइव। तो कहने का मतलब क्या है, मेरे लिए जो प्रोडक्ट सौ रुपए का था मैंने उसे पच्चीस रुपए ग्रॉस प्रॉफिट ऐड करके कितने में सेल कर दिया, वन ट्वेंटी फाइव में सेल कर दिया। अब आप सोचकर देखिए, सेल हमें वन ट्वेंटी फाइव गिवन है जो हमने फाइंड आउट कर ली, परसेंटेज में वन ट्वेंटी फाइव है सेल। यहां पे मैं सिंपल सा मैथमेटिक्स यूज करूंगा। अब सेल्स परसेंटेज के अकॉर्डिंग वन ट्वेंटी फाइव, तो यहां पर सेल्स अमाउंट में कितनी दी है हमें, दो लाख। अब क्वेश्चन में आप या तो ये फाइंड आउट कर लीजिए या ये फाइंड आउट कर लीजिए, कुछ भी कर सकते हैं, पर हम अपने मेन टारगेट की ओर चलते हैं, that is cost of revenue from operation. हमने इसको कितना कंसीडर किया है, हंड्रेड। हम इसको एज इट इज हंड्रेड यहां लिख लेते हैं। अब ध्यान से देखिए, मैंने लेफ्ट साइड, मैंने लेफ्ट साइड परसेंटेज का कॉलम फॉलो किया है, राइट साइड मुझे अमाउंट रखा गया है। लेफ्ट राइट साइड मैंने क्या रखा है, अमाउंट रखा है। तो सेल अगर परसेंटेज के अकॉर्डिंग वन ट्वेंटी फाइव है तो अमाउंट में हमको गिवन है, that is two lakh. Cost of revenue from operation मैंने कितना माना था, हंड्रेड, तो आप इसको अमाउंट में फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दो लाख के नीचे आप वन ट्वेंटी फाइव लिखिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड। तो आपको क्या करना है, बस इस सिंपल सी इक्वेशन को सोल्व करना है। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक लाख साठ हजार। कहने का क्या मतलब है, cost of revenue from operation हमारे पास आ गई है, क्या है, एक लाख साठ हजार। तो डेफिनेटली हमारे पास पहला आंसर आ चुका है एक लाख साठ हजार। अब क्या कीजिए आप, अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाले फॉर्मूले को अब यूज करेंगे। क्या, यहां पर आप अमाउंट रख दीजिए, क्योंकि ये हमने अभी फाइंड आउट किया, लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, एवरेज inventory क्वेश्चन में गिवन नहीं है, बट inventory turnover ratio तो क्वेश्चन में गिवन है। आप एवरेज inventory को ऊपर ले जाइए, 1,60,000 के नीचे डिवीजन में क्या ले आइए, 5 ले आइए। आपको क्या करना है, यहां पर ये एवरेज inventory का अमाउंट सोल्व करना है, मतलब हमको ये पता चल जाएगा कि एवरेज inventory कितनी है। तो एवरेज inventory निकालने के लिए आपको क्या करना है, वन लाख सिक्सटी को 5 से डिवाइड करना है, तो हमारे पास एवरेज inventory आ जाएगी दैट इज 32,000। अब ये बात हमको क्वेश्चन में पता है कि एवरेज inventory का फॉर्मूला क्या होता है, opening inventory plus closing inventory divided by 2 is equal to हमारे पास एवरेज inventory कितना रखा हुआ है, 32,000। अब क्वेश्चन में ये देखिए, आप 2 को इधर मल्टीप्लाई में ले जाइए, जब आप 2 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये 64। आप 64 डायरेक्ट लिख दीजिए, लिख दिया। कहने का क्या मतलब है, ओपनिंग inventory और क्लोजिंग inventory दोनों का टोटल क्या है, 64,000 है, पर हमको ये नहीं पता कि इस 64,000 में से ओपनिंग inventory कितना है और क्लोजिंग inventory क्या करना है। तो हमने क्या करना है अभी, ये जो हमें लिंक दिया हुआ था ना, क्लोजिंग inventory 5000 ज्यादा है ओपनिंग inventory से, इस एक लाइन के बिहाफ पर आप इस स्टेटमेंट को सोल्व कर पाओगे। हमने क्या करना है, ओपनिंग inventory को आप एक्स कंसीडर कर लीजिए, तो क्लोजिंग inventory क्या बन जाएगा, एक्स प्लस 5000, क्योंकि क्वेश्चन में हमको कहा गया था कि जो क्लोजिंग inventory है वो ओपनिंग inventory से 5000 ज्यादा है, तो हमने एक्स के अंदर 5000 ऐड कर दिया, इज इक्वल टू 64,000। आप यहां पे दोनों एक्स को ऐड कर लीजिए, 64 में से 5000 माइनस हो जाएगा तो ये आ जाएगा 59,000। एक्स की वैल्यू जब आप निकालेंगे तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, 59 को 2 से डिवाइड करना होगा, दैट इज द 29,500। तो हमारे पास यहां पर एक्स की वैल्यू आ गई है। क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, हमने एक्स किसको कंसीडर किया था, ओपनिंग inventory को, मतलब हमारे पास ओपनिंग inventory की वैल्यू आ गई है दैट इज 29,500। क्लोजिंग inventory कितनी है, क्लोजिंग inventory इसने कहा था ना कि ओपनिंग inventory से 5000 ज्यादा है, तो अगर ओपनिंग inventory 29,500 है तो इसके अंदर अगर आप 5000 ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, क्लोजिंग inventory आ जाएगा। तो क्लोजिंग inventory की वैल्यू आ जाएगी 34,500 रुपए। मतलब इसके अंदर मैंने 5000 ऐड किया और मैंने क्या बना दिया, क्लोजिंग inventory बना दिया, जैसा कि क्वेश्चन में मुझे कहा गया था। तो हमारे पास ओपनिंग inventory का अमाउंट भी आ गया, क्लोजिंग inventory का अमाउंट भी आ गया। अब मेरा जो नेक्स्ट टारगेट है वो है quick एसेट्स निकालने का और Current एसेट्स निकालने का। तो हमको Quick Ratio क्वेश्चन में गिवन है, आप Quick Ratio का formula लिख लीजिए। Quick Ratio का formula क्या होता है? Quick assets divided by current liabilities. अब क्वेश्चन के अंदर Quick Ratio हमको क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है, कितना? 0.75। इसका मतलब है कि Current लायबिलिटीज हमारे पास एक है। अब क्वेश्चन के अंदर quick एसेट्स कितनी है पता नहीं है, क्योंकि ये तो हमको फाइंड आउट करना है। Current लायबिलिटीज हमको गिवन है कितनी? 60,000। आप Current लायबिलिटीज का अमाउंट रख दीजिए। हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास quick एसेट्स का अमाउंट भी आ जाएगा। 60,000 को आपने 0.75 से मल्टीप्लाई करना है तो quick एसेट्स का अमाउंट जब आप सोल्व करके देखेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 45,000। पीछे वाली वीडियोस के अंदर हमने एक चीज देखी थी कि Current एसेट्स में से अगर मैं inventory का अमाउंट बोले तो क्लोजिंग inventory को अगर मैं माइनस कर देता हूं तो मेरे पास क्या बन जाता है? quick एसेट्स बन जाता है। अब क्वेश्चन के अंदर हम quick एसेट्स फाइंड आउट कर चुके हैं, दैट इज 45,000। Current एसेट्स मुझे पता नहीं है, क्लोजिंग inventory 34,500। तो आपने क्या करना है Current एसेट्स निकालने के लिए 45,000 के अंदर ये 34,500 आपको ऐड करना है, तो डेफिनेटली हमारे पास Current एसेट्स का अमाउंट आ जाएगा, दैट इज 45,000 प्लस 34,500, दैट इज 79,500। तो हमारे पास यहां पर quick एसेट्स का अमाउंट भी आ चुका है और Current एसेट्स का अमाउंट भी आ चुका है। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, इस वीडियो को समझने से पहले आप पीछे वाले रेशोज बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर लीजिए, क्योंकि पीछे वाले रेशोज की खिचड़ी सी बनी है इस वीडियो में। आप उस खिचड़ी को अगर समझ गए हैं तो आई होप आगे वाली वीडियोस भी आपको क्लियर हो जाएगी। तो वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको फिर से इस क्वेश्चन को कंक्लूड कर देता हूं। हमने इस क्वेश्चन में सबसे पहले क्या किया, इन दोनों इक्वेशंस के बेस पर हमने फाइंड आउट किया cost of revenue from operation. जैसे ही हमारे पास ये आ गया तो मैंने इस फॉर्मूले में पुट करके मैंने एवरेज inventory को बाहर निकाल लिया। एवरेज inventory को मैंने बाहर निकाला था, एवरेज inventory के सामने जो अमाउंट मेरे पास आया था मैंने वो लिखा। फिर मैंने ओपनिंग स्टॉक को कंसीडर किया, क्लोजिंग स्टॉक मैंने क्या लिखा था, एक्स प्लस 5000। दोनों के बिहाफ पर मैंने ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक को फाइंड आउट कर लिया था, दैट वाज द 29,500 एंड सेकंड वाज 34,500। फिर मैंने क्या किया, Quick Ratio का formula यूज किया जिसमें से मैंने quick एसेट्स फाइंड आउट कर ली। फिर मैंने Current ratio और quick ratio दोनों के अंदर क्या डिफरेंस होता है? सिर्फ स्टॉक का। तो मैंने वही फॉर्मूला यूज किया कि Current एसेट्स में से अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक माइनस कर देता हूं तो मेरे पास रहेगा quick एसेट्स। तो quick एसेट्स मैंने निकाली थी, मैंने एज इट इज रख दी। Current एसेट्स मुझे पता नहीं थी, क्लोजिंग स्टॉक मैं फाइंड आउट कर चुका हूं, लिख दीजिए। Current एसेट्स यहीं रखी रह गई, ये इधर जाके अमाउंट प्लस हो गया, तो हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक का अमाउंट, सॉरी Current एसेट्स का अमाउंट आ गया, दैट इज 79,500। तो हमारा इस क्वेश्चन में जो टारगेट था, ये सारे टारगेट्स, ये सारे टॉपिक्स हमारे कवर हो चुके हैं। मिलता हूं अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।